हेलो दोस्तों स्वागत आपका अमारे यूटूब चैनल एपी टेक्निकल हेल्प ग्रूप में मोटर साइकल और गाडियों के टायरों को और यादी आपने कभी ध्यान से देखा होगा तो पाया होगा कि इनके उपर रबड से बने कई काटे जैसे रेशे मुझूद होते हैं कई दफ़ा हम लोग इसे मैनुफैक्टरिंग डिफैक्ट यानि की मसीन से बनते वक्त आई गई मामूली खराबी मानकर अंदेखा कर देते हैं लेकिन चोगा देने वाली बात तो यह है कि यह कोई बनावट में हुई खराबी नहीं है अगर कोई भी नया टायर खरीद रहा हो और उन टायरों में यह काटे मुझूद हैं तो इसका अर्थ है कि वह बहाद ही अच्चिक्वाल्टिका है इसी कारण से अगली बार यदि आप वैथा टायर खरीदते हैं तो इसका मतलब यह समझे कि यह काफी फाइदमन रहेगा यह टायर जोजना के तहत बनाया जाता है टायरों में रबड के काटे यानि के रबड हैर को बनाने का एक खाफी खास मक्सद है फिलाल जानते हैं कि इने कहते क्या हैं और इनका क्या प्रियोग है वहनों के टायर पर बने इन रबड के काटों को वैंट्स प्यूज कहा जाता है जिसका मतलब किसी भी वस्तु का बाहर की और निकले रहना दरसल इन्हें सड़क पर चलने वाले वहनों के टायरों की काम करने की अक्षमता को बहतरीन बनाने के लिए यूज किया जाता है सरल भासा में समझे तो गाड़ी के चलने से टायर पर एक प्रकार का दबाव बनता है इसी दबाव के परभाव को कम करने के लिए यह बनाया जाता है इने बनाने वाली कमपनिया जब इन टायरों का निर्मान कर रही होती है तो रवड से बने इन पैने हिस्सों को टायर में लगाया जाता है क्योंकि टाइर के बनने के दोरान इनके अंदर बुलबुले बनने का डर रहता है और ऐसा होने पर टाइर काफी कमजूर हो जाता है यही कारण है कि इने टाइरों में लगाकर इसका खत्रा कम करते हैं अब अगली बार यदि आप भी टायर करिदने जाएं तो इस बात का ध्यान अवश्चे रखे कि उनमें ये रबड के काटे अवश्चे हों दोस्तो आज की वीडियो में बस इतना ही दोस्तो आपका हमारा ये आज को वीडियो कैसor लगा वो हमें कमेंट में जरूर बताएं और ऐसे ही वीडियो के लिए हमारे चैनल को सबस्क्राइब जरूर कीजाये पिर मिलूँगा दोस्तो एक नई वीडियो के साथ तब तक के लिए नमशकार